हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ गीत स्वागत है आप सभी का मेरे चानल गार्डनिंग विद गीत कुमार में कुछ पॉट्स की शॉपिंग की है तो आप लोगों के साथ वीडियो शेयर कर रही हूँ अच्छा लगे वीडियो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें मे यह ना जादा बड़े हैं ना चुटे हैं बहुत यह मीडियम साइज के हैं जिसमें आप किसी भी तरह के खुबसूरत इंडोर प्लांट्स लगा के अपने घर के अंदर रख सकते हैं बहुत स्पेसियस है यह एक बार अगर आप लगा लें तो कम से कम तीन-चार साल तो इस पॉर्ट में जो भी प्लांट आप लगाते हैं वो अच्छे तरह से सर्वाइव करेगा और चलता रहेगा उसकी ग्रोथ भी अच्छी होगी तो मैंने कुछ पॉर्ट इसलिए घरीदे हैं क्योंकि मेरे कुछ इंडो प्लांट है जिनके कुछ के तो पॉर्ट काफी छोटे पड़ गए हैं प्लांट की ग्रोथ जादा हो गई है तो पॉर्ट सी छोटे हो गए हैं कुछ पुराने हो गए हैं तो इसलिए मैंने सोचा कि नए पोट्स लेलू और उनको चेंज कर लूँ और नए पलाज को reporting का जैसे कि आप लोग सब को पता होगा फ्रेंट्स की रिपोर्टिंग का जो टाइमिंग होता है वो फर्वरी का महीना बहुत ही best होता है फरवरी का महीना और बरसात का महीना ये दो सीजन ऐसे हैं जब आप अपने किसी भी प्लांट्स को जाए वो इंडोर हो आउट्डोर हो बहुत अराम से अपने प्लांट्स को रिपॉर्ट कर सकते हैं तो ये छे पॉर्ट्स है मैं सारे आप लोगों को दिखाऊंग कलर कॉंबिनेशन इसमें कॉफी कलर ग्रीन एंड वाइट का टच है बहुत ही प्यारे लगते हैं बहुत ही खूपसूरत लग रहा है और ये सारे के सारे पॉट्स मुझे बहुत पसंद हैं सारे मैंने डिफरिंट कलर के लिए हैं और ये मीडियम साइज का है ये देखे ड्रे खूपस का रहता है ए दूसरा जो है देखे ये यलो कलर का है यलो एं वाइट टच में है और कविनेशन बहुत ही प्यारा है बहुत ही इडायक व लगता है बहुत ही सुंदर है ये सारे प्लांट्स ब्लांटर और पॉट्स तो आप किसी भी तरह के प्लांट्स लगा ले चाहे अगलोनिमा लगा ले डेफिन बेक्या लगा ले मनी प्लांट लगा ले किसी भी तरह के प्लांट्स आप लगा सकते हैं इसमें यह जो पॉट है फ्रेंट्स यह देखिए यह डाक यह कॉफी कलर एंड वाइट जाते हैं उसकी weight होती हैं उससे तो बहुत ही जादा भारी है यह बहुत heavy weighted है सारे पॉट्स तो overall कह सकते हैं कि सारे पॉट्स बहुत ही खुबसूरत तो हैं ही color combination भी प्यारा होने के साथ quality बढ़िया है material भी अच्छी है इन सब के यह जो pot है फ्रेंट्स थोड़ा सा यह सबसे यह जितने भी pot से पांच pot से यह थोड़ा सा छोटा है लेकिन इसका ऊपर का जो portion है वह थोड़ा सा बड़ा है तो इसमें आप किसी तरह के बड़े plants लगा सकते हैं तो आसान ही होता है plant को निकालने में बाद में जब भी आप reporting कर होते हैं तो next जो है friends यह देखिए white and green combination में हैं बहुत ही खूबसरत लगता है और बहुत प्यारे-प्यारे हैं आप लोग भी मुझे comment section box में ज़रूर लिख कर बताएं कि आप लोगों को मेरे pot कैसे लगे और यह जो सारे pot मैंने लिए हैं friends यह जो सबसे बड़े size के जो इसम और यह green one तो ये जो मुझे चार pot मिले हैं मुझे 200 का मिला है 200 एच यानि की 200 इसके 200 इसके 200 इसके और 200 इसके तो ये 1200 के मुझे मिले हैं और यह जो pot है और 200 का बता रहा था क्योंकि बहुत ही खुबसूरत पीस है तो 200 बता रहा था तो मैंने थोड़ा सा उसमें bargaining की तो मैं सुच रही थी 150 का मिल जा तो बड़ा अच्छा रहेगा लेकिन 180 से कम नहीं किया उसने तो मैंने सुचा कि ले लूँ क्योंकि बहुत पसंदारे से मुझे color combination काफी अच्छा था material इनकी अच्छी थी heavy weight और look से अगर आप बात करें look की तो look भी बहुत अच्छा है तो इसी लिए 180 का ये and 180 का ये तो ये कुछ pots मैंने लिए हैं अपने home garden के लिए friends indoor plants लगाऊंगी इन में तो यही थी आज की हमारी pot की shopping वीडियो I hope आप लोगों को फसंद आई होगी आई हो तो ज़रूर like, share and subscribe करें मेरे चैनल gardening video दीट कुमार को friends मिलूँगी next वीडियो में Till then bye, take care